जय गणपति। November महीने का कन्या राशि वालों का क्या एस्ट्रो प्लान है ये जानते हैं। कन्या राशि हो या कन्या लग्न हो, दोनों पर ही ये एप्लीकेबल है। कन्या लग्न वालों के लिए एक विशेष बात यह है कि शुरू के 10 दिन या 10 November तक समझ लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा हाइपर नहीं होना है। अगर ब्लड प्रेशर की कोई प्रॉब्लम है तो बहुत कूल रहिए, बहुत शांत रहिए, क्योंकि इस पीरियड में बहुत ज़्यादा हीटनेस दिमाग पर है। तो 10 तारीख तक कूल रहिए। और एक उपाय भी कर लीजिए कि शाम को सिर पर तेल अवश्य लगाइए, तेल की मालिश करिए सर पर, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा करियर में चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं, संघर्ष है, काम आपके बनेंगे और कुछ काम आपके नहीं बनेंगे, तो लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि ओवरऑल आप प्रॉफिट में रहेंगे। ओवरऑल पूरे महीने का जब आप प्लान करेंगे तो आपको लगेगा ठीक है, लेकिन जो काम नहीं बनते हैं उसको लेकर टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि राहु की ये टेंडेंसी है, क्योंकि वो करियर से कनेक्ट है। इस समय आपके ऑफिस में राहु का काफ़ी दखलंदाजी चल रही है, तो इससे क्या होता है कि काम नहीं बनते। कोई प्लानिंग आपने की, मीटिंग प्लान की, मीटिंग नहीं होगी, तो क्या है कि राहु को प्लानिंग पसंद नहीं है, वो अटरेंडम लाभ देता है, अटरेंडम नुकसान कर देता है। तो आपको भी ध्यान ये रखना है कि कोई काम अगर नहीं बन रहा है तो छोड़िए, आप आगे काम करिए, फिर जब समय होगा तो फिर वो बनेगा। घरेलू स्थिति में माँ के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा ध्यान रखना होगा, उनकी अगर सेहत पहले से ख़राब चल रही है तो विशेष ध्यान रखिए। और अगर जोड़ों से संबंधित, जॉइंट से, अगर घुटने में दर्द है, उंगलियों में दर्द है, तो विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये इस महीने कुछ बढ़ सकती है। इसके अलावा कुछ अति नैतिकता आपको, यानी कि आपको कुछ लोगों को ओबलाइज करना पड़ सकता है, तो उसमें कुछ धन भी खर्च होगा। तो आप ये देख लीजिए, अगर कुछ बॉस है या किसी को भी, जो भी आपके लिए प्रायोरिटी लिस्ट में वंदनीय लोग हैं, तो उनको आप कुछ उपहार दे सकते हैं। उनका अगर बर्थडे है तो अच्छा सा गिफ्ट दे सकते हैं। ये सब काम आप कर सकते हैं। जो इम्पॉर्टेंट डेट्स हैं, जिन डेट में आपको काफ़ी एक्टिव रहना है, वो डेट्स हैं 3 तारीख, 4 तारीख, 5 तारीख, 13 तारीख, 14 तारीख, 15 तारीख, 22 तारीख और 23 तारीख। इन डेट्स में आप बिल्कुल भी आलस मत करिएगा, खूब एक्टिव रहिएगा, खूब काम करिएगा, क्योंकि ये डेट्स इस महीने की बहुत फर्टाइल डेट्स हैं, बहुत एनर्जेटिक डेट्स हैं ये, तो इसको वेस्ट नहीं करना है।
अब आते हैं Date Alert पर, जिसमें आपको सावधान रहना है, क्योंकि ये डेट्स बहुत पॉजिटिव नहीं लग रही हैं, तो आपको कोई रिस्क वाला काम नहीं करना है। तो वो डेट्स हैं 6 तारीख, 7 तारीख, 11 तारीख, 12 तारीख, 20 तारीख और 21 तारीख। इस तरीके से पूरे महीने को आप प्लान करिए, आपको बहुत लाभ होगा। और अगले महीने फिर हम लोग मिलेंगे। जय गणपति।